हलो, मैं हूँ ने और आपका स्वागय थे मेरे चैनल नेहास कीचन में तो आज मैं बनाने वाली हूँ अर्बी की खटी सबजी जिसे 36 गड़ में इढल कहा जाता है, कई जगह इसे अर्बी के पत्ते कहीं जाते है और कई जगह इसे कोचाई के पत्ते कहा जाता है तो आप ये रेसी भी एक बिट रहे करके ज़रूर देखिएगा और मुझे लाइक और कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसी भी कैसी लगी और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करा बिल्कुट भी ना भूले पहले आप इसमें 200 ग्राम उड़त की दाल ले ले और उसे दो बार अच्छा पानी से थो ले इसमें 2 गलास पानी मिला कर आप इसे 6-7 गंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दे और ये देखिए 6-7 गंटे के बाद दाल अच्छे से भीग चुकी है दाल में हम कुछ मसाला मिलाएंगे तो जिसके लिए मैंने ले लिया है चार लसुंकी कलिया दो इंश टुकड़ा अध्रक का थोड़ा सा धनिया पत्ति नमा कापके स्वाथ के अनुसाथ आधा चमच लाल मिर्ज का पौडर और एक बड़ा चमच धनिया पौडर तो ये सारे मसाली हम एक साथ मिक्सर जार में डाल देंगे और उस मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी मिला कर इसका एक फाइन पेस्ट बना लेगे और ये देखिए इस तरीके का एक पेस्ट बना लेना है और इस पेस्ट को हम पिसे हुए उड़द दाल जो उड़त दाल हमने भिगा के रखी थी उसका मैंने अच्छा फाइन पेस्ट बना लिया है तो पेस्ट बनाते वक्त आप याद रखिएगा उड़त दाल में आप ज़्यादा पानी मज डालियेगा क्योंकि ये मसाली के पेस्ट भी थोड़ा सा पतला होता है और इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक बड़ा चमच अमचूर पौडर और ये सारी चीज़ें आप अच्छे से मिला लें अब हम अरबी के पत्ते लेंगे तो जो पत्ता सबसे बड़ा हो वो पत्ता आप सबसे पहले रखिएगा और याद रखिएगा कि वो पत्ता आप उल्टा रखिएगा और उसमें आप ये पेस्ट मिला लीजिएगा देखिए कुछ इस तरीके से आप इसे हाथ से ही लगाईएगा तो ये काफी अच्छे से जो evenly पत्तों में लगता है बहुत जादा मोटा या बहुत जादा पत्ता बिल्कुल भी मत लगाईएगा नहीं तो इसकी जो हम बड़ी बाद में बनाएंगे उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है और ये देखिए फिर मैंने दूसरा पत्ता लगाया और फिर आप ये पेश्ट इसमें लगाईए आप कम से कम 5-7 पत्ते का आप रोल बना सकते हैं मैं वीडियो काफी फॉवर्ड करके चला रही हूं ताकि आपको अच्छे से समझ जाए और देखिए कुछ इस तरीके से और इसलिए जब हमने उड़त दाल का पेश्ट बनाया था उसे काफी पत्तला नहीं रखा था अगर आप ने जो पेश्ट है वो काफी पत्तला कर दिया तो ये पत्तों में अच्छे से लगेंगे नहीं अमचूर पॉड़र आप इसमें जरूर डालिएगा उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और कुछ अर्वी के पत्ते ऐसे होते हैं जो खाने पर काफी थ्रोट में इचिंग होते हैं तो अमचूर पॉड़र डालने से वो बिल्कुल ऐसे नहीं होंगे और ये देखिए एक चमच पेस्ट आप जरूर बचा के रखिएगा मैं बाद में बताऊंगी कि वो पेस्ट हम कहां पर यूज़ करेंगे तो आप ये पत्तों को आप अंदर की साइट मोल ले और अच्छा इसका एक रोल बना ले देखिए मैं इस तरीके से इसे काफी अच्छे से फोल्ड कर रही हूँ आप इसको उपर में भी पेस्ट लगाए और याद रखिएगा कि एक चमच जो पेस्ट है वो हमें बचा कर रखना है हम इसे ग्रेवी में यूज़ करेंगे बाद में और काफी अच्छे से सभी साइट से आप ये जो पेस्ट है उड़त दाल का उसे पत्तु में लगा दे आगे और पिछे साइट से भी और आप जैसे हम ढोकला या इडली बनाते हैं हम इसे भाप में ही पकाएंगे याद रखिएगा आप इसे प्रेशर को बिलकुल भी मत कर तो मीडियम फ्लेम में 20-25 मिनट आप इसे भाप में पकाईए या जब तक जो दाल है वो पकनी जाती अगर 20-25 मिनट में ये जो दाल है ना पके तो आप इसे पाच या दस मिनट एक्ट्रा भाप में पका सकते हैं तो जब तक ये पक रहा है अच्छली हम कर लेते हैं इसके ग्रेवी की तैयारी तो ग्रेवी के लिए ले ले आप तीन मीडियम अकार की टमाठर एक बड़ा चमज धनिया पोडर एक चमज लालमिज का पोडर दो इंश्टुकडा अद्रक का चार लसुन की कलिया थोड़े से कड़ी पत्ते तीन चोथाई कटोरी दही का और दो यह अच्छा सा पेस्ट बना लें थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला है ताकि जह इसका एक अच्छा सा पेस्ट बन सके आप इसकाब चाकु दाल कर सकते हैगर तो це दाल नहीं चिप की, इसका मतलब अच्छे से ये पक चुका है, और ये देखिए, इसे आप करीबन एक या डेड़ इंच के शेप में, राउंड शेप में आप इसे काट लें, ये देखिए कुछ इस तरीके से, तो इन सब बड़ियों को हम पहले शैलो फ्राइ करेंगे पैन म के पास हो उसमें तेल, तेल को पहले थोड़ा सा आप गरम होने दें, गैस को आप मीडियों फ्लेम में ही रखें, देखिए इसमें मैंने करीबन चार से पास चममस तेल डाल दिया है, और फिर उसमें आप डाल दें, जो वड़ियां हमने काट के रखी थी वो, अगर आप इ ऐसे ही उसे खा सकते हैं, बच्चों को डी फ्राइ किये हुए वड़ी बहुत ही अच्छे लगते हैं, क्योंकि वो खाने में बहुत ही कुरकुरे होते हैं, यह देखिए, तो हम वड़ियों को अच्छे से पहले फ्राइ कर लेते हैं, तो पहले जब यह एक साइट से यहीं कुछ इस तरीके से दोनों साइट से अच्छा गोर्डन ब्राउन हो जाना चाहिए और यह देखिए वडिया जो हैं वो दोनों साइट से अच्छे से रेडि हो चुका है तो सारी बड़ी आप ऐसे ही निकालने टीशू पेपर में और चलिए हम बनाते हैं इसके साथ खाने वाली ग्रेवी तो सेम कड़ाई में मैंने एक चमस ते लौर डाला है एक्स्ट्रा और उसमें आप पहले डाल दे सरसो कि मैंने यहां आधा चमस सरसो लिया है फिर डाल दे आप उसमें थोड़े कड़ी पत्ते और दो चुटकी हिंका हिंक जरूर डालिएगा क्योंकि जो ग्रेवी होती है उसमें हिंका तड़का बहुत ही अच्छा लगता है और उसमें आप डाल दे एक से दो हरी मिर्च अगर आपको तीखा पसंद है तो आप इसमें ज्यादा भी डाल सकते हैं और फिर उसमें आप डाल दे दो बड़े चमस कसूरी में थी जो हमने मसाले में साथ में निकाल के रखा था और उसके बाद आप डाल दे अदरक लसुन, धनिया पॉडर और लाल मेर्च का पेस्ट मैं यहाँ पर थोड़ा इसे ढख रही हूँ ताकि कैमरे के लैंस में हैं मसाले उड़के ना आए और बस आप इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से भूल ले ताकि जो अदरक लसुन का कच्चापन है वो निकल जाए और यह इस वक्त आपको इसकी बहुत अच्छी कुश्ब आईगी क्योंकि जो कसूरी में थी हमने डाला है उससे यह सबजी का फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है तो आप जरूर डालिएगा और आप मसाले को लगतार चलाते रहें ताकि वो कढ़ाई से बिल्कुल भी मत चिपके यह दीखे अच्छे से अब भून चुका है और इसके साथ यह आप इसमें डाल दें पीसे हुए टमाटर जो टमाटर हमने पीस के रखा हुआ था यह देखे और टमाटर डालने के साथ ही आप डाल दें इसमें नमक अपने स्वात के नुसार और आधा चमस हल्दी गाउ पर पास से दस मिनट ही लगेंगे और जो तीन चौथाई कब दही हमने रखा था उसे आप मिक्सर में गुमा लें परीबन कुछ पास दस सेकंड के लिए और यह देखिए और जो एक चम्मच उड़त दाल का पेश्ट मैंने आपको कहा था वो भी आप इस दही के साथ मिला ले और यह देखिए जो टमाटर है उसमें से देल अलग हो रहा है टमाटर अच्छे से पक चुके हैं तो अब हम इसमें देली नहीं करेंगे और जो दही हमने फेट के रखाए मिक्सर से घुमा कर वो इसमें डाल देंगे एक बाद आप याद रखिएगा कि दही डालने के बाद आप इसे लगातार चलाते रहें और गैस का जो फ्लेम है वो आप लो कर दें यह देखिए आप इसे कंटीलियू मिलाते रहें तो जो उड़त दाल एक चमच हमने इसमें मिलाया है जो पेश्ट हमारा रेडी था तो वो इस दही को फटने से बचाएगा यह देखिए आप इसे कंटीलियू घुमाते रहें और जब दही में से तेल अलग होने लग जाए तब आप उसमें डालने करीबन डेड़ ग्लास पानी और उसमें अच्छे से आप उबालाने दें गैस को कर दें आप मीडियम फ्लेम में और यह देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है तो जो वड़ियां हमने शैलो फ्राइ करके रखी थी आप उसमें डाल दीजिए याद रखिएगा कि आप इसे उबलते हुए ही ग्रेवी में डालिएगा यह देखिए और इसे आप ढखकर पांच मिनट के लिए पक आ चुका है ग्रेवी में और इसमें आप गार्निशिंग कर लिजिए इसे फ्रेश हरे धनिया के साथ और इसे गर्मा गरम आप चपाती और राइस के साथ सर्फ करें और मुझे लाइक और कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी और अगर सब्सक्राइब करना बिल्कुल बिना भूलें